Sixth class students, today we start the third chapter, the cell. Now what is cell? Cell क्या होता है? Cell are like the bricks of a building. They are the building block of our body. जैसे मान लो एक बिल्डिंग होती है, कोई भी बिल्डिंग है, कोई मॉल, शॉपिंग मॉल है, कोई भी है चीज़, स्कूल की बिल्डिंग है, तो वो बेसिकली अगर देखा जाए तो वह किस चीज़ों से बनती है? ब्रिक्स से, ईंटों से बनती है, है ना। तो वैसे जो हमारी बॉडी है वो किस चीज़ से बनी है? सेल से। सेल जो है वो हमारी बॉडी की ब्रिक्स हैं, मतलब स्मॉलेस्ट यूनिट है। अगर हम हमारी बॉडी की बात करें तो कभी आपने सोचा है कि कैसे बनी हमारी बॉडी, क्या चीज़ें हैं इसमें, क्या चीज़ें हैं जो इसको फंक्शन करने के लिए, चलने फिरने के लिए, बोलने के लिए पावर देती हैं, है ना। तो वो सारी चीज़ें हमने इस चैप्टर में अभी करनी है। Cells are the smallest part of an organism. Cell किसी भी ऑर्गेनिज्म का, चाहे वो एनिमल है, प्लांट है, ह्यूमन बीइंग है, कोई भी ऑर्गेनिज्म है, उसका सबसे स्मॉलेस्ट पार्ट है। They carry out all the basic function of life like growth, metabolism and reproduction. तो जितनी भी लाइफ में हम एक्टिविटीज़ करते हैं, चाहे हमारी ग्रोथ होती है, मेटाबॉलिज्म एक्टिविटीज़ करते हैं। मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है जैसे फूड इनटेक करना, खाना, उसको डाइजेस्ट करना, वेस्ट चीज़ों को रिमूव करना, रेस्पिरेशन करना और रिप्रोडक्शन जैसे प्रोसेस, सारे ये जो हैं वो हमारे बेसिक फंक्शन जो है लाइफ के, वो हम कैरी आउट करते हैं। Therefore cell are the basic unit of structure and functional in all living beings. सिर्फ सेल जो होता है, अगर एक सेल अकेला है तो वो भी एक स्ट्रक्चर है, ठीक है, तो उसको यूनिट ऑफ स्ट्रक्चर बोलते हैं। काफ़ी सारे सेल्स मिलके एक बॉडी बनाते हैं। तो हमारी बॉडी किससे बनी है? हमारी बॉडी की जो बेसिक यूनिट है, स्ट्रक्चर है, वो क्या है? Cell. Cell are the basic unit of structure. हमारी बॉडी की स्ट्रक्चर की बेसिक यूनिट है, नींव है हमारी बॉडी की। और फंक्शन भी यही करता है। जितने भी फंक्शन है वो सेल की वजह से होते हैं, चाहे ग्रोथ है, मेटाबॉलिज्म है या रिप्रोडक्शन है, सभी सेल्स के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो मतलब जो सेल्स है वो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की बेसिक यूनिट है, स्ट्रक्चर की भी और फंक्शन की भी। यहाँ तक सभी को I hope समझ आ गया। नेक्स्ट है डिस्कवरी ऑफ सेल, कि अब ये जो सेल था इसके बारे में फर्स्ट टाइम किसने बताया, डिस्कवरी कैसे हुई इसकी।
Cells are so tiny that they can not be seen with the naked eye. Cells इतने छोटे होते हैं कि हमें हमारी नेक्ड आई से नज़र नहीं आते, ठीक है, उनको हम सिर्फ माइक्रोस्कोप के अंडर ही देख सकते हैं। तो जब तक माइक्रो ऑर्गेनिज्म माइक्रोस्कोप की स्टडी नहीं हुई, उसकी इन्वेंशन नहीं हुई, तब तक हम सेल भी नहीं देख पाएँगे, है ना। Therefore discovery of cell is link with the invention of microscope. जब माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन हुई, साइंटिस्ट ने माइक्रोस्कोप को इन्वेंट किया, उसी के साथ ही हमें सेल्स जो है दिखने शुरू हुए और उसी के साथ ही सेल की भी डिस्कवरी हुई। Cell were discovered by Robert Hooke in 1665 when he observed a thin slice of cork under his microscope. तो रॉबर्ट हुक जो कि एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने 1665 में सेल्स की डिस्कवरी की थी। कहाँ से की थी? थिन स्लाइस ऑफ कॉर्क, एक जो पेड़ होता है, प्लांट होता है, उसका एक छोटा सा पीस लिया जिसको कॉर्क बोलते हैं, उसका थिन स्लाइस, बहुत ही पतला पीस लिया था जिसको उन्होंने माइक्रोस्कोप के अंडर ऑब्जर्व किया। He noticed that the cork had large number of small boxes joined together to form a honeycomb like structure. उन्होंने क्या नोटिस किया माइक्रोस्कोप के अंडर कि बहुत सारे स्मॉल बॉक्सेस बने हुए हैं जो कि एक साथ दूसरे के साथ जॉइंड है, जुड़े हुए हैं, जो कि एक हनी कॉम लाइक स्ट्रक्चर भी बना रहे हैं। हनी कॉम क्या होता है? मधुमक्खियों को छत, छत्ते को बोलते हैं हनी कॉम। तो एक वैसी स्ट्रक्चर उसने देखी। Hooke call this little boxes cellulae. उसने इन स्मॉल बॉक्सेस का नाम क्या रख दिया? सेलुले, जिनको इंग्लिश में सेल्स बोलते हैं। These were actually empty spaces surrounded by cellulo cellulose wall. और एक्चुअल में ये सेल वॉल होती क्या है? Empty spaces surrounded by cellulose, क्योंकि उसने कॉर्क लिया था, प्लांट का पार्ट लिया था, इसलिए उसमें सेलुलोस वॉल प्रेजेंट थी। अगर वो एनिमल या ह्यूमन बीइंग का पार्ट होता तो उसमें सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होनी थी। तो ये प्लांट का पार्ट था, इसलिए उसमें सेलुलोस वॉल भी उसको नज़र आई, जिसमें अंदर क्या थी? एम्प्टी स्पेसेस, खाली जगह थी, ठीक है। बट हर एक जगह खाली जगह नहीं होती, उसके अंदर न्यूक्लियस भी होता है। तो उसने सिर्फ इतनी ही इन्वेंशन की थी। जो डिटेल स्टडी है सेल के बारे में और उसके फंक्शन के बारे में of its various part were discovered only after the invention of electron microscope. धीरे धीरे जो और साइंटिस्ट थे उन्होंने भी अपनी इन्वेंशन करनी शुरू कर दी। जो सिंपल कंपाउंड माइक्रोस्कोप है उसके बाद एक न्यू माइक्रोस्कोप बना, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप।
वो और भी ज़्यादा पावरफुल था। और उसी की वजह से ही हमें आज पूरी डिटेल स्टडी और उसके फंक्शन के बारे में, सेल्स के हर एक फंक्शन, उसके हर एक पार्ट के बारे में पता है। तो नेक्स्ट जो इसके पार्ट्स है वो हम कल रीड करेंगे। Thank you.